इसका उप्योग खांसी के साथ बलगम का इलाज करने के लिए किया जाता है यह सयोजन आम तोर पर फेफ़रों पर कार्य करता है जिसमें शलेशम टूट जाता है और श्वसन पत के माध्यम से हटा दिया जाता है जबकि पत फैला हुआ होता है इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में ले उप्योग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जाँच करें इसे मापने वाले कप से नापे और मूह से ले इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं ब्रोज एटेक्स एसिफ सिर्फ भूजन के साथ या बिना भूजन की ये इसे लिया जा सकता है लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए धन्यवाद